कला के विद्यार्थियों, हम लोग चित्रकला के तत्वों के बारे में अध्ययन कर रहे थे। उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम चित्रकला के जो तत्व हैं, रेखा, रूप, वर्ण, तान, पोत और अंतराल, उनमें से आज हम रूप के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। राजकीय महाविद्यालय किशनगढ़ से मैं डॉक्टर पवन कुमार जांगिड़, सहायक आचार्य चित्रकला। विद्यार्थियों, जो चित्रकला के तत्व हैं उनमें से प्रथम तत्व रेखा के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं। आज हम इसके रूप तत्व पर अर्थात फॉर्म पर विस्तार से बात करेंगे। विद्यार्थियों, कलाकार के लिए चित्रभूमि पर अंकन करना जैसे ही प्रारंभ किया जाता है तो रूप का निर्माण प्रारंभ हो जाता है। अर्थात जब कोई चित्रकार या कलाकार अंकन प्रारंभ करता है तो उस चित्रभूमि पर, अंतराल पर रूप का निर्माण आरंभ हो जाता है। इस रूप सर्जन के साथ ही जो चित्रभूमि है वह सक्रिय हो जाती है और वह चित्रभूमि सक्रिय रूपों या आकारों में तथा सहायक आकारों के मध्य विभक्त होती चली जाती है। जैसे जैसे कलाकार कार्य करता रहता है वह अंतराल, वह चित्रभूमि सक्रिय रूपों और सहायक रूपों के माध्यम से विभक्त होती चली जाती है। आप इस चित्र में देख सकते हो, इस चित्र में भूमि पर रूपांकन द्वारा अंतराल की शक्ति का परिचय प्राप्त कर सकते हैं। इसके अंतर्गत जो क नंबर का चित्र है वह हमें सुप्त प्रतीत होता है, जबकि इसी चित्र में जो ख नंबर का चित्र है उसमें वही स्थान, वही चित्रभूमि केवल एक सफ़ेद वर्तुलाकार से ही जागृत प्रतीत होती है। चित्र संयोजन में रूप को बहुत प्राचीन समय से महत्व प्राप्त है। अर्थात प्राचीन चित्रों में हम देख सकते हैं कि प्रागैतिहासिक कालीन चित्र हो चाहे आदि मानव के चित्र हो, सभी में हमें रूप अर्थात आकार देखने को मिलते हैं। अगर रूप की परिभाषा की बात करें तो रूप वह क्षेत्र या स्थान है जिसका अपना निश्चित आकार तथा रंग होता है, अर्थात वर्ण होता है।
साधारणतया वस्तु की आकृति को रूप कहते हैं। इसको यदि और स्पष्ट करें तो रूप किसी भी पदार्थ का चित्र भूमि पर प्रथम दृश्य प्रत्यक्षीकरण है। जैसे रूप को अंग्रेजी में फॉर्म कहा जाता है। एफ का मतलब फ्रेस्ट, ओ का मतलब ऑर्गेनिक, आर का मतलब रिवेलेंट और एम का मतलब मैटर, अर्थात first organic relevant of matter. कहने का तात्पर्य, रूप किसी भी पदार्थ का चित्र भूमि पर प्रथम दृश्य प्रत्यक्षीकरण है। यह प्रत्यक्षीकरण वस्तुगत भी हो सकता है और कल्पनाजन्य भी हो सकता है। अब हम बात करेंगे रूप के वर्गीकरण की। साधारणतया रूप को दो भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है, नियमित रूप और अनियमित रूप। नियमित रूप अर्थात सममित रूप। नियमित आकार अथवा रूप का अर्धभाग शेष भाग का ही विलोम होता है, अर्थात जैसा इधर दिखाई दे वैसा ही दूसरी तरफ दिखाई देता है, ऐसा रूप। जैसे वृत्त, घन, आयत, गिलास, जो आप इन चित्रों में देख सकते हो। यहाँ नियमित आकारों में एक रसता तथा बौद्धिक सृजना सृजनात्मकता या सृजनता कम होती है। इस चित्र में आप देख सकते हो, इसमें दोनों तरफ का रूप अर्थात नियमित रूप है, जैसा इधर है वैसा ही उधर दिखाई देता है। दूसरा होता है अनियमित रूप, जिसके अंतर्गत वस्तु का या चित्र का अर्ध भाग शेष भाग से मिलता जुलता नहीं होता है। जैसे विषमकोण चतुर्भुज तथा त्रिभुज है, केटली है, जो आप इन चित्रों में देख सकते हो। अतः अतः चित्र भूमि पर संतुलन करना कुछ कठिन होता है। ये जो रूप होते हैं, इस प्रकार के रूप वे अधिक रुचिकर होते हैं। कुछ विद्वानों ने रूप को अलग-अलग प्रकार से वर्गीकृत किया है, जैसे ज्यामितीय रूप, अलंकारिक रूप और प्राकृतिक रूप। इन श्रेणियों में कुछ विद्वानों ने रूप को विभाजित किया। चित्रकार रूप सर्जन करता है, वह अदृश्य कल्पना को चित्रतल पर दृश्य रूप प्रदान कर अपनी संवेदनाओं को जीवित करता है। रूप के उपर्युक्त जो विभाजन है वह बाह्य आकृति के आधार तथा अथवा गुणों के आधार पर विभाजित हैं और इनमें पर्याप्त ऊहापोह की संभावना है। अतः पूर्व वर्णित सक्रिय तथा सहायक रूप में विभाजन वैज्ञानिक है। जो हमने प्रथम चित्र देखा, जैसे कि ये जो चित्र हैं, यह वैज्ञानिक विभाजन है तथा कला पक्ष में उसका व्यवहार सुविधाजनक है। इस चित्र को पुनः देखने से यह स्पष्ट होगा कि मुख्य आकृति का अंकन सक्रिय रूप के अंतर्गत तथा शेष पार्श्व भूमि पर बने रूप सहायक के अंतर्गत आते हैं। इन दोनों रूपों का सापेक्ष संबंध है, क्योंकि एक के अभाव में दूसरे का अस्तित्व अर्थहीन है। वास्तव में सहायक रूप ही सक्रिय रूप को संबल प्रदान करते हैं। इस प्रकार यह रूप का वर्गीकरण हुआ। अब हम बात करते हैं रूप के प्रभाव की। जो रूप चित्र में बनते हैं, उनका क्या प्रभाव पड़ता है? रेखाओं के प्रकार ही रूप के भी अपने प्रभाव होते हैं। जिस प्रकार रेखाओं के प्रभाव होते हैं, उसी प्रकार रूपों के भी प्रभाव देखने को मिलते हैं। यह इनके दृष्टिगत अथवा आकारगत भार के कारण होता है। जैसे ये जो चित्र हैं, ये आयताकार हैं। इन चित्रों के माध्यम से हमें शक्ति और एकता का ज्ञान होता है। अर्थात इस प्रकार के आकार से, इस प्रकार के आकारों में हमें शक्ति और एकता का बोध होता है। इसी प्रकार जो त्रि, त्रिभुजाकार आकार होते हैं, उन आकारों में हमें शाश्वतता, सुरक्षा तथा विकास का भाव नजर आता है। इसी प्रकार जो विलोम त्रिभुजाकार होते हैं, उनमें लिप्तता तथा अशांति का भाव दर्शित होता है और जो अंडाकार रूप हैं, उनमें लावण्य, सौंदर्य, नित्यता और सृजनात्मकता का बोध होता है। इसी प्रकार जो वृत्ताकार रूप हैं, उन रूपों में हमें पूर्णता, आकर्षण, गति और विशालता और समानता नजर आती है। इस प्रकार विद्यार्थियों, जो रूप हैं, उन रूपों का अलग अलग प्रभाव होता है और ये जो रूप हैं, इनको मुख्य रूप से हम आयताकार, त्रिभुजाकार, विलोम त्रिभुजाकार, अंडाकार, वृत्ताकार इस प्रकार के रूपों में विभाजन कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं रूप, प्रमाण तथा वर्ण की। चित्र में अनेक रूप चित्रण में रुचि उत्पन्न हो करते हैं और एक तानता, जो एक तानता है, वह नहीं आ पाती है। रूप की यह विभिन्नता अनेक विधियों से प्राप्त की जा सकती है। संसार में अनेक रूप विद्यमान हैं। चित्र में उनका समावेश कलाकार अपनी रुचि तथा शैली के अंतर्गत करता है। वहाँ वह प्रकृति जनित आकार में परिवर्तन करने को स्वतंत्र होता है। कलाकार ने यथार्थ रूप अंकन को ही इतिश्री नहीं माना है।
इसी प्रकार आकृतियों के परिणाम में अंतर करके भी रूप में विविधता उत्पन्न की जा सकती है, जिनका चित्र संयोजन में असम संतुलन सिद्धांत द्वारा अंकन किया जा सकता है। प्रकाश तथा छाया द्वारा भी रूप में विविधता उत्पन्न की जा सकती है। आकृतियों को विभिन्न रंगतों में रंग कर और यदि एक ही रंगत का प्रयोग किया गया है तो उनकी तान में अंतर करके रूप में विविधता उत्पन्न की जा सकती है। रंगों के प्रयोग में वही सावधानी रखनी चाहिए, कहीं इसके अभाव में सक्रिय तथा सहायक रूपों का संतुलन एवं तालमेल बिखर न जाए, इस बात का ध्यान रखें। रूप में विविधता पोत के कुशल प्रयोग द्वारा भी उत्पन्न की जा सकती है। पोत के द्वारा आकार के प्रभाव में अंतर उत्पन्न किया जा सकता है। यदि कलाकार सृजित पोत में निपुण है तो वह इस विविधता का उत्तम उत्तम प्रकार से निर्वहन कर सकेगा। अतः रूप में विविधता लाना चित्रकार की योग्यता पर निर्भर करता है। शिल्प शास्त्रों में भी अनेक प्रमाण तथा विधियाँ सुझाई गई हैं, जैसे राक्षस देवता एवं साधारण मनुष्य के रूप में विविधता प्रमाण के अंतर द्वारा उत्पन्न की जा सकती है। इसी प्रकार हम बात करते हैं रूप एवं अर्थसार की। यह सार ग्रहण नहीं करना चाहिए कि रसहीन रूपों की आकृति या आवृत्ति से चित्रकार का कार्य चल जाएगा। रचना की गंभीरता को ध्यान में रखते हुए ही उचित अर्थसार वाले रूपों का प्रयोग करना चाहिए, अन्यथा दर्शक चित्र में अभिक्षिप्त भावों को आनंद नहीं ले पाएगा। रूप का अंकन चित्रभूमि के क्षेत्र के अनुरूप होना चाहिए। भारतीय सौंदर्य तत्व में भी अर्थसार का सर्वोपरि महत्व है। बाह्य रूप का भी निजी महत्व है, किंतु वह भावों की अभिव्यक्ति का साधन मात्र है। यदि रूप को शरीर कहा जाए तो अर्थ कला का प्राण है। कालिदास ने शब्द या रूप को जगन माता और अर्थ को जगत पिता कहकर कला की सर्वाधिक अभ्यर्थना की है। इसी प्रकार अर्थसार रूप में समाहित अनेक अनुभूतियों का बाह्य कलेवर है। अर्थसार दो प्रकार के हो सकते हैं, सामुदायिक और व्यक्तिगत अर्थसार हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं रूप एवं अंतराल की। रूप को अंतराल में रखना सहज नहीं है। यहाँ अंतराल का अर्थ है चित्रभूमि। यह किन्हीं मान्य सिद्धांतों तथा कलाकार के अपने अनुभव के आधार पर संयोजित होता है। रूप अंतराल के महत्व को घटा भी सकता है तथा बढ़ा भी सकता है। इस प्रकार अंतराल भी रूप के महत्व को घटा बढ़ा सकता है, इस बात का ध्यान रखें। कलाकार रूप की अनेक संभावनाओं का अन्वेषण करता है। वह उसके अंतराल में स्थापना द्वारा अर्जित उष्मा का अध्ययन भी कर सकता है। इस प्रकार नए नए विस्तार हमारे सम्मुख आते हैं। अजंता, अपभ्रंश, राजस्थानी तथा मुगल आदि चित्रों की शैली में रूप तथा अंतराल का भिन्न भिन्न संबंध होने के कारण ही उनकी अपनी मौलिकता निखर कर आई है। इस प्रकार विद्यार्थियों, यह आज का जो टॉपिक है चित्रकलाओं के, चित्रकला के तत्वों के अंतर्गत रूप तत्व का इसके अंतर्गत हमने रूप की परिभाषा, रूप का वर्गीकरण, रूप के प्रभाव, रूप प्रमाण तथा वर्ण, रूप एवं अर्थसार, रूप एवं अंतराल, इन सभी बातों का अध्ययन किया। अगले वीडियो में हम चित्रकला के तृतीय तत्व के बारे में बात करेंगे। धन्यवाद।